प्रोजाना ताजा खबरे पॉने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट खबरे सबसे पहले दिन में दो बार लगा लिया तो दात इतने सफेद हो जाएंगे कि दूद भी फीका पढ़ने लगेगा दोस्तों आज हम एक ऐसा नुस्खा आपको बताएंगे जिसे आप दिन में दो बार कर लेंगे तो आप देखेंगे कि आपके दात सफेद हो गए हैं अकसर लोग अपने दान्तों के पीलेपन से बहुत परिशान होते हैं क्योंकि दातों का पीलापन हमारी परसनाल्टी को खराब करने के साथ साथ बहुत सारी बीमारियों को भी बढ़ावा देता है अधिकतर लोग दानतों के पीलापन या कालापन होने के कारण नहीं आत्मविश्वास से कभी किसी के सामने खड़े हो पाते हैं और नहीं किसी के सामने खुल कर बात कर पाते हैं उन्हें शम महसूस होती है ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि दातों का पीलापन होने पर कोई व्यक्ति खुल कर हसता है तो उसे कोई ना कोई जरूर टोक देता है अगर आप भी अपने रोजमरा की जिन्दगी में इस तरह के दातों को लेकर परिशान हैं और शर्मिन्दगी का सामना कर रहे हैं तो अब आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है आज हम आपको दतों का पीलापन दूर करने के ऐसे घरेलू नुस्खे बता रहे हैं जिसके प्रयोग से आप सिर्फन दो दिन में दातों के पीलेपन से मुक्ती पाकर सफेद और चमकदार दात बना सकते हैं इस उपाये का नाम है इलोवेरा आज तक आपने इलोवेरा का इस्तिमाल सिर्फ सौंदरे बढ़ाने में सुना होगा लेकिन आज हम आपको इलोवेरा के प्रयोग से दात साफ करने का नुस्खा बता रहे हैं सबसे अच्छी बात यह है कि इसके लिए आपको मार्केट से इलोवेरा खरीदने की ज़रूरत नहीं है बलकि आप अपने घर में उगे इलोवेरा से ही अपने इस समस्या से निजात पा सकते हैं दातों की परिशानियों को दूर करने का सबसे अच्छा नेचुरल उपाय इलोवेरा है जब आप इसका प्रयोग करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके साथ चमतकार हो गया है दोस्तों यह जान लेते हैं कि इसका मिश्रन आपको कैसे बनाना है इसके लिए आपको एक कप पानी लेना है आदा कप बेकिंग सोडा लेना है एक टेबलस्पून इलोवेरा लेना है एक टीस्पून ग्यसरीन लेनी है और दो से तीन बून निबू का रुपे लेना है अब आप इन सभी चीजों को मिला कर अच्छी तरह से एक मिश्रन बना लें इससे रोजाना दात साफ करें इस प्राक्रितिक पेस्ट से दात सफेद होंगे धानतों का पीला पंदूर होगा और साथ ही मसूरों के दर्ब से भी हमेशा के लिए चुटकारा मिल सकेगा